नमस्कार, एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है कि IPL को सस्पेंड कर दिया गया है। जी हाँ, बीसीसीआई ने कोविड के बढ़ते केस जो हो रहे थे, इसके चलते IPL को अनिश्चित काल तक सस्पेंड कर दिया है। जी हाँ, जैसा कि आपको पता है कि कल एक मैच होने वाला था आरसीबी वर्सेस केकेआर, लेकिन केकेआर के दो खिलाड़ियों को कोरोना हो गया था। उसमें से एक थे वरुण चक्रवर्ती, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है केकेआर के। तो इसके चलते जो है कल का मैच रद्द हो गया था। लेकिन आज जो खबर आ रही है वो बहुत बड़ी है। खबर ये आ रही है कि सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाड़ी रिद्धिमान शाह और दिल्ली कैपिटल्स के खिलाड़ी अमित मिश्रा, इन दोनों को जो है कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। सीएसके के भी, चेन्नई सुपर किंग के भी तीन खिलाड़ी जो है कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। तो इसके चलते ताकि और लोगों तक ये कोरोना वायरस ना फैले, ज़्यादा कॉन्टैक्ट ना हो, इसके चलते और बीसीसीआई के ऊपर काफ़ी प्रेशर भी था, क्योंकि देश में बहुत बुरा हाल है कोरोना वायरस की वजह से। और लेकिन मुझे दुख हो रहा है आरसीबी के लिए, मतलब आरसीबी इतना अच्छा परफॉर्म कर रही थी, लग रहा था कि इस साल आरसीबी जीत भी सकती है। आरसीबी के फैंस हर साल बोलते हैं कि इस साल कप नाम दे, इस साल कप नाम दे, इस साल कप नाम जाता है, लेकिन इस साल तो कोरोना वायरस की वजह से IPL सस्पेंड ही हो गया।
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
रही बात सीएसके की, तो भैया सीएसके तो हमेशा ही प्लेऑफ में चली जाती है और एमआई तो भैया टॉपर है। दिल्ली कैपिटल भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही थी, लेकिन सब सस्पेंड हो चुका है। लेकिन आरसीबी, दुख होता है भाई, दुख होता है, लेकिन खुशी होती है हैदराबाद वालों को। अब ये कौन बोल रहा है कि डेविड वार्नर को हटा दिया इसलिए IPL सस्पेंड हो गया। मतलब बहुत सारे मीम्स बन रहे हैं, बहुत सारे लोग जो है इसका पैरोडी बना रहे हैं कि भैया ये हो गया वो हो गया, लेकिन कुल मिला के बात ये है कि IPL सस्पेंड हो चुका है और ये प्लेयर्स की सेफ्टी के लिए और पब्लिक की सेफ्टी के लिए सस्पेंड किया गया है। तो it is a good decision मेरे हिसाब से। मुझे पता है कि अब साढ़े सात बजे के बाद हम कुछ नहीं कर पाएंगे, साढ़े सात बजे के बाद हम बोर हो जाएंगे, लेकिन पब्लिक सेफ्टी बहुत ज़रूरी है, इंसान की जान बचाना बहुत ज़रूरी है, बाकी चीज़ें तो होती रहती हैं। अब आपको बता दूं कि सुनने में ये आ रहा है कि अनिश्चित काल तक सस्पेंड हुआ है, लेकिन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद इस टूर्नामेंट को IPL के जो अभी आधा रह गया है उसको आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। यानी कि कुछ अभी कंफर्म नहीं है कि इस साल भी हो सकता है IPL कंटिन्यू या फिर अगले साल भी जो है ये IPL कंटिन्यू हो सकता है। यानी कि जो अभी मैच हुए हैं ये रहेंगे, इसके आगे से जो है IPL कंटिन्यू होगा। और दूसरी बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि Kangana Ranaut का Twitter account suspend हो गया है। जी हाँ, अभी हाल फिलहाल में Kangana Ranaut ट्विटर पे काफ़ी ज़्यादा एक्टिव थी। अभी जो कल ही खबर सामने आ रही थी, न्यूज़ में दिखाया जा रहा था कि टीएमसी के जो गूंस है यानी कि गुंडे हैं, उन्होंने बीजेपी के कुछ वर्कर्स के ऊपर जो है हमला किया, जिसमें कुछ बीजेपी के वर्कर्स की मृत्यु हो गई। और उसी के साथ साथ एक वर्कर की माँ जब उनको बचाने के लिए आ रही थी तो उनकी भी जो है मृत्यु हो जाती है। यानी कि बंगाल में अभी भी टीएमसी वर्सेस बीजेपी चल रहा है, जहाँ पे टीएमसी के गुंडे जो है बीजेपी के कार्यकर्ता को मार रहे हैं, ऐसा न्यूज़ में बताया जा रहा है। इसी के चलते Kangana Ranaut ने बहुत सारे ट्वीट्स करे बंगाल को लेकर और जिस तरीके से टीएमसी की गुंडागर्दी चल रही है बंगाल के अंदर उसको लेकर। तो इसके बाद Kangana Ranaut का Twitter account जो है परमानेंटली सस्पेंड कर दिया ट्विटर ने। अब कंगना का इसके ऊपर क्या रिएक्शन आता है वो पता लगेगा हमें फेसबुक पे या फिर इंस्टाग्राम पे। लेकिन मुझे एक बात समझ में नहीं आती, जब शर्जील उस्मानी जैसे लोग किसी की मृत्यु पर इस तरीके से तंज कसते हैं, मजाक उड़ाते हैं, तब उनके ट्विटर अकाउंट सस्पेंड नहीं होते, बल्कि उनके फॉलोअर्स और बढ़ जाते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा कि ट्विटर अकाउंट सस्पेंड कर दिया तो बहुत गलत काम कर दिया। मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर आपको सस्पेंड करना है तो हर उस शख्स का अकाउंट सस्पेंड करो जो हेट फैलाता है, चाहे वो लेफ्ट विंग का हो चाहे वो राइट विंग का हो, फ़र्क नहीं पड़ता। सबके लिए सेम लॉ सेम इक्वालिटी होनी चाहिए। अब आप मुझे बताओ कि क्या IPL सस्पेंड होना चाहिए था या नहीं? आप खुश हो, दुखी हो? क्या Kangana Ranaut का ट्विटर अकाउंट सस्पेंड होना चाहिए था या नहीं? आप खुश हो, दुखी हो? सब बताओ कमेंट बॉक्स में। कमेंट बॉक्स तो आपका ही है। तब तक के लिए धन्यवाद।